Hello friends, welcome back to Exam Study Zone YouTube channel. और हमारी आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं ROM और उसके टाइप्स के बारे में। तो ये पार्ट थ्री है। पार्ट वन में हमने प्राइमरी memory के बारे में बात की थी और पार्ट टू में रैम और उसके टाइप्स के बारे में बात की थी। तो अगर आपने ये दोनों वीडियोस नहीं देखी हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी इन दोनों वीडियोस की, पार्ट वन और पार्ट टू। तो आप चाहें तो वहाँ से जाके इन वीडियोस को डायरेक्टली देख सकते हैं। और इस वीडियो में हम बात करेंगे ROM के बारे में, read only memory और उसके टाइप्स के बारे में। तो अगर आप हमारी ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इस चैनल को SCRIBE कर सकते हैं और SCRIBE करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस जो भी हम आगे अपलोड करेंगे उनकी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। साथ में अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो को, जिसका टॉपिक है ROM और उसके टाइप्स। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं अपने सभी सब्सक्राइबर्स को और साथ में जो भी ये वीडियो देख रहे हैं उन सभी को आ, मैं न्यू ईयर विश करना चाहूँगी। Happy new year to all. आपका ये साल और साथ में आने वाले हर एक साल बहुत अच्छे हों। So friends, happy new year once again. तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक ROM और उसके टाइप्स। तो सबसे पहले तो हम बेसिक जान लेते हैं कि ROM क्या होता है। ROM का full form होता है read only memory. I hope कि सबको पता होगा, बहुत ही कॉमन है। इसको read only memory क्यों कहा जाता है? जैसे कि हमने रैम पढ़ा था, जिन्होंने पार्ट वन देखी होगी। रैम क्या होता है? रैम हम जानते हैं कि रीड और राइट memory होती है, ठीक है, रीड राइट memory होती है। तो जब हम बात करते हैं रैम की तो हमने देखा रीड और राइट memory होती है, जब पर जब हम बात करते हैं ROM की तो ये केवल रीड memory होती है, इसलिए इसको बोला जाता है read only memory. यानी कि इसमें जो भी प्रोग्राम्स लिखे गए हैं, जो भी इसके अंदर डेटा है या जो भी ये ROM चिप है, इस इसको केवल हम रीड कर सकते हैं, इसको हम राइट नहीं कर सकते, हम इसको इरेज नहीं कर सकते, हम इसको केवल रीड कर सकते हैं, इसलिए इसको बोला जाता है read only memory. ये पहली चीज़ हो गई जब हम रैम ROM के बारे में बात करते हैं। इसके अलावा जो ROM चिप होती है उसका यूज़ हम कहाँ कहाँ पे करते हैं, ठीक है, ROM चिप का। तो ऐसा नहीं है कि केवल कंप्यूटर्स में या फिर लैपटॉप्स में यूज़ किया जाता है, और भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं जहाँ पे ROM का यूज़ किया जाता है, जैसे कि टीवी है, एसी है, मोबाइल फ़ोन्स हैं, वॉशिंग मशीन्स हैं। तो बहुत सारी ऐसी एरिया हैं, ऐसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं जहाँ पे हमें ROM चिप देखने को मिलेगी। ऐसा नहीं है कि केवल कंप्यूटर से लैपटॉप्स होते हैं, बाकी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं जहाँ पे हमें ROM चिप देखने को मिलती हैं।
इसके अलावा ROM चिप एक नॉन वॉलेटाइल memory होती है, परमानेंट memory हो, memory होती है। नॉन वॉलेटाइल का मतलब ये हो गया कि अगर हमने अपने Computer को ऑफ भी कर दिया है, स्विच ऑफ कर दिया है हमने अपने Computer को, तो स्टिल जो ROM चिप में जो भी प्रोग्राम्स फिलअप हैं, जो भी कंटेंट उसमें है, वो इरेज नहीं होगा, यानी कि वो एज इट इज़ रहेगा, सेव रहेगा। जैसे हमने रैम चिप की बात की थी, जब हम रैम की बात करते हैं random access memory की, तो जब तक हमारा Computer ऑन है तब तक तो उसमें जो भी डेटा है सेव होगा, पर जैसे ही हम अपने Computer को ऑफ कर देंगे, रैम चिप में, ये रैम memory में जो भी डेटा है वो इरेज हो जाएगा, इसलिए इसको वॉलेटाइल बोलते हैं। जबकि ROM उसका उल्टा है, ROM में जो भी डेटा है, जो भी प्रोग्राम्स हैं, उसमें जो भी कंटेंट है वो इरेज नहीं होता, सेव होता है, भले ही हमारा Computer ऑफ हो जाए या हम अपने Computer को ऑफ कर दें। इसलिए इसको बोला जाता है नॉन वॉलेटाइल होता है, परमानेंट होता है, ROM चिप के अंदर जो भी कंटेंट है वो इरेज नहीं होता। इसके अलावा ROM चिप का यूज़ कहाँ पे किया जाता है? ROM चिप का बेसिकली यूज़ जो बूटिंग प्रोसेस होता है, बूटिंग प्रोसेस के कुछ टर्म्स हैं, जैसे पोस्ट है, बायोस है। बायोस का फुल नेम होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो एक बूटिंग प्रोसेस होता है, इसकी मैं वीडियो अपलोड करूँगी तब आपको पता चलेगा। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो आगे फर्दर मैं वीडियो अपलोड करूँगी तो आप वहाँ से जान सकते हैं, बट यहाँ पे थोड़ा जान लीजिए। बूटिंग प्रोसेस मीन्स जब आप, आप अपने Computer को ऑन करते हो तो डायरेक्टली डेस्कटॉप स्क्रीन आपको नहीं देखने को मिलेगी। डेस्कटॉप स्क्रीन आने से पहले कुछ सेकंड का कुछ प्रोसेस होता है, ब्लैक कलर की स्क्रीन दिखाई देती है, ब्लैक कलर की स्क्रीन में कुछ प्रोग्राम्स लिखे हुए होते हैं, तो वो होता है बूटिंग प्रोसेस। बूटिंग प्रोसेस का मतलब ही ये होता है, बायोस है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, तो इन सब का काम यही होता है, ये चेक करना कि Computer से हमारी इलेक्ट्रॉनिक device Computer है, तो इन सबसे जो हार्डवेयर है, मैं Computer के रिस्पेक्ट में बात कर रही हूँ, बायोस का बूटिंग प्रोसेस का जो काम ही ये है कि किस तरीके से मतलब हार्डवेयर्स हैं, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस है, वो Computer से ठीक से जुड़ी हुई है या नहीं, अटैच है या नहीं, ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करना, तो ये सारे कुछ काम होते हैं जो एक बूटिंग प्रोसेस में एक बायोस एक करता है। तो ये सारे प्रोसेस होने के बाद, एक बूटिंग प्रोसेस होने के बाद हमारा Computer स्टार्ट होता है। यानी Computer स्टार्ट होने के बाद डायरेक्टली हम डेस्कटॉप स्क्रीन पे नहीं आ जाते हैं, कुछ सेकंड का बूटिंग प्रोसेस का पूरा प्रोसेस होता है, उसके बाद हमारा Computer स्टार्ट होता है। तो Computer को स्टार्ट होने के लिए कुछ स्टार्टअप इंस्ट्रक्शंस की ज़रूरत होती है, तो वो जो स्टार्टअप इंस्ट्रक्शंस होते हैं वो ROM चिप में ही स्टोर होते हैं, यानी कि इस ROM चिप को यूज़ किया जाता है स्टोर करने के लिए स्टार्टअप इंस्ट्रक्शंस को, जिनके यूज़ से Computer स्टार्ट होता है, ये कह सकते हैं। या फिर हम कह सकते हैं कि ROM में स्टोर होती हैं ऐसे इंस्ट्रक्शंस स्टोर होते हैं ROM चिप में, ऐसे स्टार्टअप इंस्ट्रक्शंस स्टोर होते हैं।
जो कि रिक्वायर होते हैं, जिनकी ज़रूरत होती है हमारे Computer सिस्टम को स्टार्ट होने के लिए। या हम दूसरी तरह से ये भी कह सकते हैं कि बूटिंग प्रोसेस के टाइम में जो ROM चिप में जो भी प्रोग्राम्स हैं, जो भी डेटा फिलअप है, उनका ज़्यादातर मतलब काम कहाँ पे पड़ता है, बूटिंग प्रोसेस के टाइम पे, यानी कि जब Computer को स्टार्ट होना होता है तो उसमें कुछ स्टार्टअप इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत पड़ती है। बूटिंग प्रोसेस का काम ही है Computer को स्टार्ट करना, थोड़ी देर के लिए बूटिंग प्रोसेस होता है उसके बाद ही हमारा Computer स्टार्ट होता है। तो ये सारी जो एक स्टार्टअप इंस्ट्रक्शंस हैं, डेटा है, ये सारा कुछ कहाँ होता है, Computer को स्टार्ट करने के लिए जो ज़रूरत होता है, ये सब स्टोर होता है ROM चिप में। तो यहाँ पे हमारे ROM चिप का यूज़ देखने को मिलेगा। तो जब भी आप बायोस, बूटिंग प्रोसेस नाम सुनेंगे तो जब जब भी आप क्वेश्चंस जो ऑब्जेक्टिव टाइप्स के क्वेश्चंस होते हैं तो वहाँ पे आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो आप समझ जाइएगा कि अगर बूटिंग प्रोसेस या बायोस से रिलेटेड कोई स्टेटमेंट है और ऑप्शन में ROM आपको दिखाई दे जाए तो आंसर ROM ही होगा, क्योंकि आपस में सब कुछ कनेक्टेड है, booting process, ROM, BIOS, post, ठीक है। तो ये हो जाता है ROM. और ROM में जैसे कि जो भी ROM चिप है उसको एक बार जो भी मैन्युफैक्चर है, जिसने भी उस ROM चिप को बनाया है, जो भी उसका मैन्युफैक्चर है, जो भी ROM चिप जिसने भी बनाया है उसको हम मैन्युफैक्चरर बोलेंगे। तो जिसने भी वो ROM चिप बनाई है, जो भी वो मैन्युफैक्चर है उस ROM चिप का, जिस वक्त वो मैन्युफैक्चर के टाइम पे मैन्युफैक्चर जब वो कर रहा है उस ROM चिप को बना रहा है, उसी वक्त उसमें जो भी कंटेंट है, जो भी प्रोग्राम है उसमें फिलअप कर देगा। और उसके बाद फिर इसमें कोई भी इसको अल्टर्ड नहीं किया जा सकता, इसको reprogram नहीं किया जा सकता, इरेज नहीं किया जा सकता। एक ही बार इसमें जो भी कंटेंट प्रोग्राम फिल करने हैं ये किया जा सकता है, वो वही करेगा जो उस ROM चिप का मैन्युफैक्चर होगा, जिसने उस ROM चिप को बनाया है वही उस ROM चिप को प्रोग्राम कर सकता है। उसके बाद फिर उसको reprogram या फिर rewrite या फिर इरेज नहीं किया जा सकता। अब ऐसा भी नहीं है कि नहीं किया जा सकता। जब हम आगे टाइप्स के बारे में बात करेंगे EPROM और EEPROM, तो आप इसमें देखेंगे कि इसको इरेज किया जा सकता है, rewrite भी किया जा सकता है, बट ये बहुत ही ईजी टास्क नहीं है। मॉडिफाई करना या इरेज करना या reprogram करना ये बहुत ही ईजी नहीं है कि हर कोई कर लेगा, या ऐसा भी नहीं है हम में से बहुत लोगों ने अभी तक किया भी नहीं होगा कभी। तो डिफ़िकल्ट टास्क होता है मॉडिफाई करना, चेंज करना। तो ज़्यादातर टाइम हम ये चीज़ नहीं देखने को मिलती है, ज़्यादातर रीड ही किया जा सकता है, read only memory की अगर हम बात करते हैं तो इसलिए इसको बोला जाता है ROM read only memory. But ऐसा भी नहीं है कि इसको मॉडिफाई नहीं किया जा सकता, किया जा सकता है। तो हम जल्दी से उसके टाइप्स के बारे में बात करते हैं जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आएगा कि किस तरीके से इसको reprogram करते हैं या फिर reprogram हो सकता है या नहीं, मॉडिफाई हो सकता है या नहीं, इरेज हो सकता है या नहीं। तो इसके टाइप्स के बारे में हम बात करते हैं। तो पहला टाइप अगर हम बात करें तो वो है mROM। जब हम बात करते हैं mROM की, तो mROM का फुल नेम होता है mask mask read only memory.
जब हम एम ROM बात एम ROM चिप की बात करते हैं तो ये एक ऐसी ROM चिप होती है जो भी मैन्युफैक्चर है, जैसे कि मैंने अभी ROM के बारे में बताया था, वही सेम कॉन्सेप्ट है कि जो एम ROM चिप है, जो भी मैन्युफैक्चरर है इस एम ROM चिप को जिसने भी बनाया है, उस वो उस वक्त बनाते समय at the time of manufacture जिस वक्त भी वो एम ROM चिप बना रहा है उसी समय उसमें कंटेंट को फिलअप कर देगा, उसको प्रोग्राम कर देगा और एक बार प्रोग्राम करने के बाद इसको इरेज नहीं किया जा सकता है। जो भी प्रोग्राम फिल करना है, जैसे भी एम ROM चिप को डिज़ाइन करना है, प्रोग्राम करना है, कंटेंट फिल करना है, ये सारा काम कौन करता है? उस एम ROM चिप को जिसने डिज़ाइन किया है, जिसने मैन्युफैक्चर किया, मैन्युफैक्चर है उसका, जिसने इसको मैन्युफैक्चर किया है, वही ये सारी चीज़ें कर सकता है। और एक बार ये सारा काम हो जाने के बाद, एम ROM चिप प्रोग्राम हो जाने के बाद फिर इसको इरेज नहीं किया जा सकता है, उसमें जो कुछ लिख दिया है वो सिर्फ रीड किया जाएगा, फिर इसको rewrite नहीं किया जाएगा या फिर इसको चेंज नहीं किया जा सकता। ये होता है एम ROM चिप, यानी कि इसमें जो भी डेटा फिलअप किया जाता है, प्रोग्राम किया जाता है, कंटेंट लिखा जाता है, वो उस, वो कौन कर सकता है? उस एम ROM चिप का मैन्युफैक्चर कर सकता है जब भी वो उस एम ROM चिप को बनाएगा। इसके बाद इसमें कुछ भी rewrite नहीं किया जा सकता। इसके अलावा अगर हम एम ROM चिप की बात करें तो ये इनएक्सपेंसिव होता है। इसके अलावा ये आज के अगर हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की बात करें तो इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा, पुराने ज़माने में यूज़ होता था, रेयर केस है कि आपको आ, किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में देखने को मिल जाए, तो पुराने ज़माने में यूज़ होता था। और इसके बाद के जो टाइप्स हैं वो बेसिकली यही है कि किस तरीके से फर्दर इन्वेंशन होते गए ROM types के, क्योंकि हर चिप में कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज था, ड्रॉबैक्स थे, तो उनको कवर करने के लिए एक नई ROM चिप इन्वेंट हुई, तो इस तरीके से होती चली गई। तो यही एम ROM चिप है जो पहले हम यूज़ करते थे। उसके बाद हमारे पास आता है सेकंड पी ROM. पी ROM की अगर हम बात करें तो इसका फुल नेम होता है प्रोग्रामेबल read only memory. अगर इसकी बात करें तो इसका एक दूसरा नाम भी होता है जो हम कहते हैं यूज़र प्रोग्राम्ड ROM. अब इसको यूज़र प्रोग्राम्ड ROM क्यों कहा जाता है? अगर आप कहीं भी नाम देखते हैं यूज़र प्रोग्राम्ड ROM तो इसका मतलब यही होता है कि ये है programmable read only memory. User programmed ROM इसको इसलिए कहा जाता है because a user can program it. तो अगर हम बात करें कि इसको user user can program it, यानी कि ये चीज़ क्यों बोली जा रही है या इसको यूज़र प्रोग्राम्ड ROM क्यों बोला जा रहा है, तो इसका मतलब ये हो जाता है कि पी ROM एक ऐसी चिप होती है जिसको बनाते समय जिसको डिज़ाइन ही किया जाता है ब्लैंक चिप। ब्लैंक चिप ही पी ROM चिप को बनाया जाता है एज अ, मतलब ब्लैंक चिप ही इसको डिज़ाइन किया जाता है। उसके बाद यूज़र को एक मौका दिया जाता है, कह सकते हैं उसको अधिकार दिया जाता है कि वो जैसे चाहे उस पी ROM चिप को जो ब्लैंक चिप डिज़ाइन की गई है, कि यूज़र को एक मौका दिया गया है, एक यूज़र का एक अधिकार दिया गया है उसे कि वो जैसे भी चाहे अपनी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग, जैसे भी वो उस पी ROM चिप को प्रोग्राम करना चाहता है, जो भी डेटा, जो भी कंटेंट उसमें फिल करना चाहता है, जैसे भी चाहे, जो भी उसकी रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट्स हैं, डिज़ायर्ड कंटेंट है, जैसे भी वो करना चाहता है, कंटेंट फिल प्रोग्राम करना चाहता है उस पी ROM चिप को, वैसे वो प्रोग्राम कर सकता है। यानी कि एक यूज़र को एक मौका दिया गया है, एक यूज़र को एक अधिकार दिया गया है कि वो जैसे चाहे उस पी ROM चिप को प्रोग्राम कर सकते हैं, इसलिए कहा जाता है इसे यूज़र प्रोग्राम्ड ROM. ऐसा नहीं है कि जैसे mrom में था कि जिसने उस mrom चिप को बनाया है वही उसको प्रोग्राम कर सकता है, उसमें डेटा फिल कर सकता है। पी ROM में ऐसा नहीं है, इसको डिज़ाइन ही ब्लैंक चिप किया जाता है, उसके बाद एक यूज़र के पास ये एक मौका है, जैसे भी वो चाहे उसको प्रोग्राम कर सकता है, उसमें डेटा, इंस्ट्रक्शंस, कमांड जैसे भी हम कुछ कुछ भी कह सकते हैं उसको फिल कर सकता है और एक पी ROM चिप को प्रोग्राम कर सकता है। पर ये वन टाइम प्रोसेस है, ब्लैंक चिप दे दी गई है, यूज़र को एक मौका दिया गया है, उसके पास ये अधिकार है कि वो कर सकता है, उसमें जो भी उसको प्रोग्राम लिखने हैं, जैसे भी उस पी ROM चिप को डिज़ाइन कर मतलब ब्लैंक चिप डिज़ाइन की गई है, उसके बाद उसको जैसे भी यूज़र के पास एक मौका, यूज़र इन दी सेंस हम हो सकते हैं, यूज़र इन दी सेंस कोई भी कंज्यूमर हो सकता है, एक पर्सन हो सकता है, कंपनी, ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी पर्सन है, उसने परचेज़ किया एक ब्लैंक पी ROM चिप, तो उसके बाद वो जैसे चाहे उसको डिज़ाइन कर सकता है। बट ये वन टाइम प्रोसेस होता है। एक ब्लैंक चिप डिज़ाइन थी, एक यूज़र जो कोई भी हो सकता है, एक नॉर्मल पर्सन हो सकता है, ऑर्गेनाइजेशन हो सकता है, कंपनी हो सकती है, तो अपने अकॉर्डिंग उसने उस पी ROM चिप को प्रोग्राम किया, उसमें डेटा फिल किया। बट ये वन टाइम प्रोसेस होता है। वन टाइम प्रोसेस कहने का मतलब ये है क्योंकि उसके बाद जब एक बार ये पी ROM चिप प्रोग्राम हो जाएगी, यूज़र इसको प्रोग्राम कर देगा, उसके बाद इस चिप को जब एक बार ये प्रोग्राम्ड हो जाएगी तो उसके बाद इस चिप को इरेज नहीं किया जा सकता, रीप्रोग्राम्ड नहीं किया जा सकता। वन टाइम प्रोसेस है, ब्लैंक चिप थी, यूज़र के पास एक मौका था कि वो उसके अपने अकॉर्डिंग जो भी उसमें डिज़ायर्ड कंटेंट वो फिल करना चाहता है कर सकता है, पर एक बार ये काम हो जाने के बाद फिर इसको इरेज नहीं किया जा सकता इस चिप को, और ना ही इसको reprogram किया जा सकता है। तो ये होता है पी ROM चिप। इसके अलावा पी ROM चिप में जो भी डेटा राइट किया जा सकता जाता है, जो भी हमारे डिज़ायर कंटेंट, जो भी हम डेटा राइट करना चाहते हैं उस पी ROM चिप में, तो ये जो काम है, ये काम करने के लिए हमें एक स्पेशल डिवाइस की ज़रूरत पड़ती है। उस पी ROM चिप में डेटा को, कंटेंट को, प्रोग्राम को राइट करने के लिए कुछ स्पेशल, एक स्पेशल डिवाइस होती है जिसके यूज़ से हम ये काम करते हैं, डेटा को राइट करते हैं उस पी ROM चिप में। एक यूज़र राइट करता है डेटा को उस पी ROM चिप में, तो उस, उस स्पेशल डिवाइस जिसकी मदद से हम ये काम करते हैं उसे बोलते हैं पी ROM प्रोग्रामर। तो ये होता है हमारा प्रोग्रामेबल read only memory. उसके बाद आते हैं।
नेक्स्ट uh, जो है E P ROM. E P ROM का फुल नेम होता है erasable programmable read only memory. यहाँ पे एक वर्ड जुड़ गया इरेजेबल। अब यहाँ पे आता है ये कॉन्सेप्ट कि ROM एक read only memory है, यानी कि इसको सिर्फ रीड किया जा सकता है, बट हाँ इसको इरेज भी किया जाता है, मॉडिफाई किया जा सकता है, अल्टर्ड किया जा सकता है, पर ये बहुत ही ईजी टास्क नहीं है, थोड़ा डिफ़िकल्ट टास्क है। और ये एक चिप है ई पी ROM और एक है ई ई पी ROM. तो ये ऐसी चिप होती हैं जिनको इरेज किया जा सकता है और Rewrite भी किया जा सकता है। इसके नाम से ही आप आ, देख सकते हैं erasable programmable read only memory. ये ऐसी चिप होती है जिसको इरेज किया जाता है, ठीक है, इसमें जो भी कंटेंट लिखे गए हैं उनको इरेज किया किया जा सकता है। इरेज करने के लिए यूवी लाइट की मदद ली जाती है। यूवी लाइट की मदद से ई पी ROM को इरेज किया जा सकता है। ई पी ROM में जो भी कंटेंट लिखा गया है, प्रोग्राम डेटा उसको इरेज किया जा सकता है यूवी लाइट की मदद से। यूवी का full form हो गया अल्ट्रा वायलेट, ठीक है, अल्ट्रा वायलेट लाइट की मदद से डेटा को, कंटेंट को इरेज किया जा सकता है। इरेज करने के लिए कितना टाइम लगेगा? अगर कम से कम हम कह सकते हैं कि थर्टी टू फोर्टी मिनट्स लग सकता है। तो एक इतना हम कह सकते हैं मिनिमम टाइम लग सकता है कि ई पी ROM चिप में जो भी कंटेंट है यूवी लाइट की मदद से अगर हम इरेज करना चाह रहे हैं तो इतना टाइम हमें लग सकता है। और इसके बाद एक बार जब ये इरेज हो जाएगी चिप, इसके बाद हम इसको रीप्रोग्राम्ड कर सकते हैं, Rewrite कर सकते हैं। न्यू इन्फॉर्मेशन जो भी आप जैसे भी इसको प्रोग्राम करना चाहते हैं, रिप्रोग्राम्ड करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि ऐसा नहीं है कि हम चाहते हैं कि कुछ बाइट इरेज हो जाए, ऐसा नहीं है कि हम चाहते हैं कि जो ई पी ROM चिप है उसका कुछ डिज़ायर्ड लोकेशन, कुछ डिज़ायर्ड memory लोकेशन ही है, कुछ memory लोकेशन है जो मैं इरेज करना चाह रही हूँ या चाह रहा हूँ तो ये हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। ई पी ROM पूरी की पूरी ही इरेज हो जाएगी क्योंकि ये सेलेक्टिव नहीं होती है। सेलेक्टिव मीन्स कि हम कुछ बाइट इरेज करना चाहते हैं, कुछ memory इरेज करना चाहते हैं ई पी ROM चिप की, या फिर कुछ memory लोकेशंस इरेज करना चाहते हैं, ऐसा नहीं है। ये सारी memory लोकेशंस को इरेज कर देगा, ये सारी एंटायर चिप को इरेज कर देता है, ये सभी बाइट्स को इरेज कर देगा, तो ये सेलेक्टिव नहीं है। ये इसका एक हम कह सकते हैं कि डिसएडवांटेज है ई पी ROM चिप का। उसके बाद आ, आते हैं एम, आ, उसके बाद हम आते हैं सॉरी ई ई पी ROM पे। ई ई पी ROM का अगर हम फुल नेम जानने की कोशिश करें तो ये है, अच्छा एक चीज़ रह गई, जो ई पी ROM है इसको हम U V E P ROM भी बोलते हैं, ठीक है, ultra violet E P ROM. तो इसको हम, इसका जैसे कि पी ROM को, ROM को हम यूज़र प्रोग्राम्ड ROM इसका एक नाम है, उसी तरीके से ई पी ROM को हम U V E P ROM कहते हैं, ultra violet E P ROM. फिर आते हैं नेक्स्ट और लास्ट पे, ये है E E P ROM. E E P ROM का full form होता है electrically erasable programmable read only memory. तो यहाँ पे एक वर्ड जुड़ गया, ऐड हो गया इलेक्ट्रिकली। इलेक्ट्रिकली का मतलब ये होता है कि इसमें इस चिप को इरेज करना और रीप्रोग्राम्ड करना, तो ये दोनों काम इलेक्ट्रिकली किया जाता है। जैसे कि हमने देखा था कि ई पी ROM में हम यूवी लाइट की मदद से कंटेंट इरेज कर रहे थे, ई पी ROM चिप को इरेज कर रहे थे, जबकि ई पी ROM की बात करें तो इसमें इरेज करना, प्रोग्राम करना चिप को, ये काम जो होता है इलेक्ट्रिकली किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी से, इलेक्ट्रिकल चार्ज से। तो कहने का मतलब हम कह सकते हैं कि ये इलेक्ट्रिकली काम होता है, इरेज करना, reprogram करना, तो इसलिए इसका नाम है इलेक्ट्रिकली ई पी ROM. इसके अलावा इस चिप की बात ये इम्पोर्टेंट बात है कि इसमें कुछ बाइट इरेज किया जाता किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि जैसे हमने ई पी ROM में देखा कि एंटायर चिप ही इरेज हो जाएगी। हम अगर कुछ बाइट्स इरेज करना चाहते हैं या कुछ memory अपडेट करना चाहते हैं, फिर reprogram करना चाहते हैं, कह सकते हैं इरेज करके, तो ये पॉसिबल नहीं था। पर अगर हम ई ई पी ROM की बात करें, अगर हम इसका कुछ हिस्सा अपडेट करना चाहते हैं, कुछ memory लोकेशन इसकी इरेज करके reprogram करना चाहते हैं, कुछ पोर्शन ही अगर हम इरेज करना चाहते हैं, कुछ बाइट हम इरेज करना चाहते हैं, reprogram करना चाहते हैं, हम नहीं चाहते कि पूरी की पूरी एंटायर चिप हमारी इरेज हो, तो ये चीज़ पॉसिबल है ई ई पी ROM में। इसमें पूरी की पूरी चिप इरेज अगर हम नहीं करना चाहते, हम चाहते हैं कि कुछ बाइट इरेज हो जाए या कुछ डिज़ायर्ड memory लोकेशन है जो मैं चाहती हूँ कि ये इतना इरेज हो जाए, तो ये पॉसिबल है। ठीक है कि कुछ हिस्सा हम अपने अकॉर्डिंग अपडेट कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग अगर हम कुछ पोर्शन अगर memory का चाहते हैं, कुछ लोकेशन अगर हम चाहते हैं इरेज करना और reprogram करना, तो ये पॉसिबल होता है। और ये काम कैसे किया जाता है, इलेक्ट्रिकली किया जाता है। इसके अलावा अगर हम ई पी ROM की बात करें, ठीक है, erasable programmable read only memory, तो इसका यूज़ अगर हम बात करें कि इसका यूज़ कहाँ किया जाता है, तो इंडस्ट्रियल एरिया में इसका यूज़ किया जाता है ई पी ROM का। और इसके अलावा जैसे कि ई ई पी ROM है, इसका इसको हम ई स्क्वायर पी ROM भी कह सकते हैं। इसके अलावा इलेक्ट्रिकली ई पी ROM भी कहा जाता है, डबल ई पी ROM, तो इसके कुछ अलग अलग नाम हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा अगर हम ई ई पी ROM की बात करें तो इसको हम फ्लैश ई ई पी ROM के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ई ई पी ROM को फ्लैश ई ई पी ROM भी कहा जाता है। और जो डबल ई पी ROM यानी कि इलेक्ट्रिकली ई पी ROM है, इसकी स्पीड थोड़ी सी कम होती है, ठीक है। स्पीड कम होती है, जैसे कि आ, मैंने बताया कि ये one byte at a time erase करता है, ठीक है। It can be erase one byte at a time. तो आ, हम कह सकते हैं कि ये भी एक रीज़न होता है कि आ, ये मतलब इसमें हम कुछ बाइट्स भी इरेज कर सकते हैं, one byte at a time it can be erase. So that's why we can say कि जो स्पीड होती है ई पी ROM की, सॉरी ई ई पी ROM की, वो थोड़ी कम होती है, क्योंकि इसमें वन बाइट हम एक टाइम में इरेज कर सकते हैं, तो ये फैसिलिटी है इसमें। तो इस वजह से कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलेगा कि जो ई ई पी ROM है इसकी जो स्पीड होती है वो थोड़ी स्लो होती है। तो ये था ROM और ये थे चारों types, M ROM, P ROM, E P ROM और ई ई पी ROM, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, थोड़ा हो जाता है E P ROM and E E P ROM. तो अगर आपको कुछ भी इसमें समझ में नहीं, नहीं आया है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, हम उसमें आपको समझा देंगे। बट I hope कि आपको समझ में आया होगा। और एक बार ये वीडियो देखने के बाद आप हो सके तो बुक से भी रीड कर लीजिएगा, जिससे आपको और अच्छे से समझ में आएगा, डिटेल में और समझ में आएगा, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आई होगी ये वीडियो। साथ में अगर आपने पहले पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है तो आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं, जिससे और अच्छे से प्राइमरी memory का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। So friends, thanks for watching and have a good day.